हेलो फ्रेंड जिस भी चैनल पे आप सब बेनों का स्वाक्त है आज हम आपके लिए ये सुन्दर सा नया डिजाइन लेके आए हैं जे बीगिनर के लिए हैं तो बीगिनर इसको बड़ी असानी से बना सकते हैं क्योंकि इसमें 6 लाइया सिंपल बनती हैं चार उल्टे चार सीधे चार उल्टे चार सीधे चार उल्टे चार सीधे और लास्ट में चार उल्टे डलते हैं तो फोर फोर के मल्टीबल के हिसाब से जे फंदे डलेंगे तो फिर इस डिजाइन को हम बनाना स्टार्ट करते हैं फोर फोर के हिसाब से तो जे बनका बहुत इसको आप किसी भी project में डाल सकते हैं, ladies cardigan में, baby sweater में, ladies jacket में, jen sweater में भी जे design बहुत सुनतर लगता है हमने इसको pink color में बनाया है, pink color में बहुत अच्छा लग रहा है, आप white में बना सकते हैं, light yellow color में बनाये क्योंकि हमने एक light yellow color में इसको sweater पूरा बनाया था इसलिए हम इसको बना रहे हैं wrong side से जे ऐसा दिखेगा हमने वैसे ये border बुना हुआ था उसके उपर ही start किया है तो wrong side से भी ये बहुत सुंदर लगता है जे देखिए अच्छा लगता है वैसा ही दिखता है जैसा right side से तो हमारी right side जे आएगी जहां last में 4 उल्टे आएगे और इधर first में 4 उल्टे आएगे तो वो हमारी right side होगी तो जो हमारी wrong side होगी वहां हमारे सीधे सीधे फंदे आएगे इसको हम wrong side मान के चलेंगे वैसे भी आप जब बॉडर बुनेंगे बॉडर कोई भी बुनेंगे उल्टा सीधा उल्टी उल्टी लाइनों वाला तो उसके उपर आप डिजाइन को स्टार्ट करना है लेकिन आपने जब डिजाइन स्टार्ट करना है तो आपने फर्स्ट स्लाइज जो बनानी है वो हम नए डिजाइनों की वीडियो आपके पास आएगी और मुझे सब्सक्राइब जूर कीजिए तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं तो जो हमारी इसमें फर्स्ट सलाई होगी वो होगी हम क्या करेंगे स्टार्टिंग में चार उल्टे चार उल्टे चार उल्टे कुछ नहीं करना है आपने जस्ट बौडर बनाना है बौडर के उपर आपने चार उल्टे बनाने है चार सीथे बनाने है दो तीन और चार फिर आपने चार उल्टे बनाने है एक दो तीन चार तो जे बिगनर बड़ी असानी से बना लेंगे चार सी एक, दो, तीन, और चार, चार सीधे बना लिए आपने, चार उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर चार सीधे, एक, दो, तीन, और चार, चार सीधे, चार उल्टे, दो, तीन, चार, और चार सीधे, चार सीधे बनाए, थ्रेट जिदर किया, चार हमने उल्टे बनाने है, तीन बने है, चार सीधे, अब चार उल्टे, तो ऐसे हमने फर्स्ट स्लाई बनानी है, अब हमने सेकंड स्लाई बनानी है, तो सेकंड स्लाई रॉंग साइड है तो हम रॉंग साइड पे क्या करेंगे हम सीधे बुनेंगे पहले चार फिर चार उल्टे तो हमने पूरी स्लाई ऐसे ही बनानी है चार सीधे चार उल्टे और चार सीधे और लास्ट में आकर हमने चार सीधे बनाने है तो फ्रेंड्स हमने ऐसी सीधी उल्ट छे सलाइयां बनानी है जे सेकन सलाइय है तो चार सलाइयां और हम ऐसे ही उल्टे बे उल्टे सीधे पर सीधे चार उल्टे चार सीधे तो हमने छे सलाइयां बनाने के बाद सिर्फ दो डिजाइन की दो ही सलाइयां है जो हमने बनानी है तो हम वो दो सलाइयां डिजाइन की आ अभी हमने दो ही स्लाइयां बनाई है और चार उल्टे चार सीधे चार उल्टे चार सीधे जे राइट साइड से हमें दो उल्टे दिखते हैं वो राइट साइड है और रॉंक साइड पीछे वाली है तो हम इसी को छे स्लाइयां बुढेंगे दो हमने बोली है चार और बुढ आ ली है जब हमने डिजाइन के उपर स्टार्ट की थी तो हमने फिर्स्ट वालीश लगई बना ली है एक दो तीन CalP hou और छे हमने जहां से स्टार्ट कर की थी 2 4 और च्छे च्छे स्लाइया हम चार सीधे और चार उल्टे बना कर अब हम क्या करेंगे अब हम इस डिजाइन को बनाएंगे डिजाइन बनाना बहुत असान है हमने क्या करना है दो उल्टे बनेंगे लेकर रखने हमने चार ही है हम जे वाले दो जो उल्टे हैं जे वाले इनको हम आगे ले आएंगे और इनको भी आगे जैसे केबल बनाते हैं तो हम फंदे पल्टेंगे तो हमने डिजाइन वाला जो हमारी सलाई है फिर हमने दो उल्टे जो है इनको सीधे की तरफ इदर बीच में लाना है तो हम दो जो सीधे फंदे हैं उनको पीछे से पकड़ लेंगे और आगे वाले दो फंदे जो दिख रहे हैं, उनको ऐसे आगे ले आएंगे, पीछे वाले, जो राइट वाले फंदे हैं सीधे, उनको आगे लाकर हम दो उल्टे बुनेंगे, दो उल्टे बुनें, हमने तो हमारे कितने होगे, चार, जो हमारे दो उल्टे इधर आये थे, उ उनको हम सीधा बुनेंगे एक और दो तो हमने दो सीधे बुने अब जे वाले जो दो फंदे हैं इनको हम आगे लाएंगे तो कैसे लाना है हमने पहले इन दो फंदों को आगे ऐसे इस सलाई में ले लेंगे फिर इन फंदे उतार कर उसी टाइम इन दो फंदों को पकड़ ले तो इन दो फंदों को जो उल्टे हमने पकड़े हैं, इनको हम सीधा बुनेंगे, एक और दो, तो हमारे बीच में कितने होगे, चार फंदे सीधे, फिर हम इन दो फंदों को उल्टे बुन लेंगे, तो हमने दो फंदे उल्टे बुन लिए, अब हमें जहां चार फंदे चाहि हैं, इनको पिछे से पकड़ेंगे, जे पिछे से पकड़ लिए संदे दोनों, आगे आले दोनों फंदे इदर ले आए, जो सीधे फंदे हम इदर लाएं हैं ट्विस्ट करके इनको हम उल्टे बुनेंगे एक और दो सीधे फंदों को उल्टे बुनेंगे उल्टे फंदों को सीधे त्रेट इदर करेंगे जो उल्टे फंदे हम लाएं इदर इसको सीधा बुनेंगे ऐसे सीधा बुना फिर हम दो फंदे आगे उल्टे ले आएंगे और इन दो फंदों को हम इस स्लाइप में पकड़ कर केबल की तरह ट्विस्ट करेंगे और इन दो फंदों को जो उल्टे दिख रहे हैं सीधा बुनेंगे दूसरे को भी सीधा तो हमारे बीच में चार फंदे सीधे होगे अब दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे एक दो जब दो फंदे उल्टे बुनेंगे तो इसके साथ दो फंदे और आने चाहिए तो हम क्या करेंगे हम इन दो फंदों को जो पिछे दिख रहे हैं पिछे से लाए सीधे फंदों को पीछे वाली स्लाई में ले जाएंगे और उल्टे फंदों को आगे लाएंगे तो इन दो फंदों को उल्टा बुनेंगे एक और दो दुनों को उल्टा बुना तो भीज में चार फंदे उल्टे होएं फिर हम दो फंदे सीधे बुनेंगे जो इधर लाए द अब हम जे वाले दो उल्टे इदर लाएंगे तो हम इस स्लाई का इस्तेमाल करके इसको पकड़ लेंगे फिर आइस्ते से इन फंदों को उतारेंगे और इस स्लाई पे ले आएंगे फिर twist करेंगे ऐसे cable की तरह और इन दो फंदों को सीधा बुनेगे, एक और दो, फिर इन फंदों को उल्टा बुनेगे, दो उल्टे चार सीधे बनते जाएंगे, अब इन दो फंदों को जो सीधे दिखते हैं, इनको पीछे से लाना है, ऐसे, और आगे आले दो फंदे इधर लाने है, उल्टे, तो इनको हम उल्टा बुनेगे, जो सीधे हैं, दो को, तो हमने इनको उल्टा बुनना है, तो हमारे बीच में चार उल्टे आए, अब ये दो सीधे आएंगे, अब इसके साथ दो सीधे और चाहिए, तो हम ये वाले ले के आएगे, तो हम इन दोनों फंद को पकड़ लेंगे और इनको पीछे ले जाएंगे उसी टाइम आपने फंदे अराम से इकठे करके पकड़ लेने हैं फिर जो यह फंदे आगे लाएं उल्टे इनको सीधा बुनना है तो चार सीधे होगे आप जो बचे हैं दो उल्टे बुनेंगे आगे वाले दो तो हमारे उल्टे दिख ही रहे हैं उनको भी उल्टा ही बोल लेंगे तो हमारे चार लास्ट में उल्टे चार फरस्ट में उल्टे बीज में ट्विस्ट करके हमारे उल्टे फंदे इदर वाले उल्टे इदर वाले उल्टे बीज में चार सिद्धे और पीछे से जो आके सिद्धे अब हम design की second slide बनाएंगे, दो ही स्लाइयां है design की, हम 4 सीधे बुनेंगे, और बड़े ध्यान से बुनेंगे, कि हमारे mix न हो जाएं, 4 सीधे बुने, thread अगे करेंगे, 4 उल्टे बुनेंगे, 3 और 4, फिर हम 4 सीधे बुनेंगे, 1 यह देखिए, 2, 3 और 4, फिर 4 उल्टे, 1, 2, 3 और 4, फंदा mix नहीं होना चाहिए आपसमें, 1, 2, 3 और 4, यह देखिए, फिर उल्टे बुनेंगे, thread अगे करके, 1, 2, 3, 4, thread पीछे करके, 4 सीधे बुनेंगे, 1, 2, 3, और 4, चाहर उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चाहर, चाहर सीधे बुनेंगे, 1, 2, 3, चाहर, तो हमारा डिजाइन, 8 स्लाइओं में, कंप्लीट हो गया है, यह देखिए, कितना सुद्दर बना है डिजाइन, 8 स्लाइओं में, अब जो ए 2 स्लाइओं हम डिजाइन की बनाई है, इसके उपर हम 6 स्लाइओं सीधी, 4 सीधे और 4 उल्टे बनाएंगे, इसके उपर 4 उल्टे, 4 सीधे, 4 उल्टे, 4 सीधे, इसके उपर 6 स्लाइओं बनाकर, फिर इसी डिजाइन को हम कंप्लीट करेंगे, तो हमारी 8 स्लाइओ बनाईए जो हमने फर्स्ट बनाई थी सेकंड थर्ड फूर्थ फिफ्ट और सिक्स जे बनाई थी हमने दो चार छे छे स्लाईयों के बाद जे फिर देखे न डिजाइन अंदर जला गया दो चार छेस लईयां बनाने के बाद हमने डिजाइन को ट्विस्ट करके बनाया है तो आप भी ऐसे ही बनाईगे ये शेस लईयां और बनेगे और डिजाइन आके चलता जाएगा और डिजाइन बहुत सुन्दर लगता है जे देखिए बना कर ऐसा लगता है कि जैसे इसको आप बच्चों के कार्डिकन में जैन स्वेटर में और लेडी स्वेटर में जिसमें भी ये डा सकते हैं अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप प्लीज नए व्यूज जो हैं मुझे फर्स्ट बार देख रहे हैं वो हमें सब्सक्राइब जरूर करें हमारा भी होंसला बढ़ता है और हमें अच्छा भी लगता है और हम आपके लिए नए नए डिसाइन लेकर आते रहेंगे थैंक यू थैंक यू बेरी मच